कुछ ऐसी बातें भाई जो आपको सुनने में हंड्रेड परसेंट फेक लगेंगी, बट भाई ये फेक नहीं है, ये फुटबॉल है, ये फुटबॉल है, ये फुटबॉल है भाई। यहाँ पे एक सब कुछ, यहाँ बहुत कुछ होता है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है भाई। पहली बात क्या, दो हज़ार सोलह, 2016 पहली बात क्या, 2016 भाई कुछ बातें जो शायद मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा नहीं है, मैं आपके साथ ही रिएक्ट करने वाला हूँ। फेक लगेंगी, अनरियल लगेंगी, क्रेजी लगेंगी। पहली बात क्या भाई, 2016 क्रिस्टियानो रोनाल्डो भाई finished the year with more trophies than games lost. पूरे साल में क्रिस्टियानो रोनाल्डो सिर्फ तीन मैच हारा एंड पूरे साल में चार ट्रॉफीज इस बंदे ने उखाड़ी। कितना अनरियल स्टार्ट है, कितना अनरियल बात है भाई। मैं ये नहीं बोल रहा हूं क्रिस्टियानो रोनाल्डो पूरे साल में कम हारा जीता ज्यादा, मैं ये नहीं बोल रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं कम हारा है, ट्रॉफीज ज्यादा उखाड़ी है भाई। This is unreal. दूसरी बात क्या भाई, नेमार भाई देखो नेमार का ना बहुत ज्यादा मजाक उड़ाया जाता है, बहुत उसके मतलब जिस हिसाब का इस बंदे के पास टैलेंट, जो एक रेयर टैलेंट था, जो एक रेयर पोटेंशियल था भाई, इस बंदे का जितना मजाक उड़ाया जाता है ना। पहली बात क्या, सेकंड बात क्या, Neymar reached the Ballon d'Or top ten list while without playing in a Europe. सुनो सुनो सुनो, बहुत मजाक उड़ाते हैं इस बंदे का। कुछ प्लेयर्स तो यूसीएल फाइनल में जाकर भी टॉप टेन की लिस्ट में नहीं आ पाते, ये बंदा नेमार यूरोप के बाहर खेलकर टॉप टेन की लिस्ट में बैठा हुआ था। नेमार फॉर अ भाई एक रीजन है, बहुत बड़ा प्लेयर था, बन ना सका, बट जो टैलेंट था वो बहुत ज्यादा रेयर था भाई। ठीक है भाई, नेक्स्ट नेक्स्ट क्या, आप लोग अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर देना, आपको कौन कौन सी बातें पता थी भाई। नेक्स्ट भाई ये स्टार्ट तो काफी मजेदार है भाई। देखो गैरेथ बेल, सबको पता है स्पर्स से गैरेथ बेल बेल रियल मैड्रिड में आया था। तो गैरेथ बेल का पहला ट्रॉफीलेस सीजन कब गया था? पहला ट्रॉफीलेस सीजन कब गया था भाई? शायद ये पता होगा, जब बेल वापस, जब बाद में एंड में towards his end of his career जो रियल मैड्रिड के साथ थोड़ी बातचीत खराब हो गई थी, फिर उसको लोन कर दिया था वापस उसको अपने स्पर्स में। जब वापस वो स्पर्स में गया, उसका first trophyless season back to Spurs, जब ये बंदा गया first trophyless season Gareth Bale का तब आया था। अब बारी है भाई आज का सबसे बड़ा फेक स्टार्ट जो सुनने में लगता है क्या। नेक्स्ट क्या भाई, ह्यूगो सांचेज, बहुत बड़ा नाम भाई रियल मैड्रिड का, आपने सुना होगा भाई। ह्यूगो सांचेज भाई एक सीजन में इस प्लेयर ने अड़तीस ला लीगा गोल्स निकाले थे फॉर रियल मैड्रिड, एक सीजन में अड़तीस गोल फॉर रियल मैड्रिड। इधर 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 फेक वाली बात क्या है, इधर क्या है भाई, अड़तीस के अड़तीस गोल्स सिंगल टच फिनिश के, सिंगल टच फिनिश थे, सिंगल टच फिनिश, बॉल आई बूम, बॉल आई बूम, भाई फिनिश खत्म, फालतू का झंझट नहीं, डबल टच नहीं, बॉल आई बूम। भाई सुनकर आपको लगेगा कि भाई अड़तीस के अड़तीस गोल, अड़तीस गोल्स, आपको टैप इन लगेगा, ये टैप इन मारे, इसमें बड़ी बात क्या है भाई? बड़ी बात यही है 38 के 38 goal single touch finish, but वो टैपिन्स नहीं थे, वो क्लास थी ह्यूगो सांचेज की। Hugo Sanchez for you, ball I, boom. Next बात क्या भाई, हजार्ड सात साल, हजार्ड सात साल चेल्सी के लिए खेला, चेल्सी में रहा। अब सुनो, बहुत मजेदार चीज, अब सुनो भाई, चेल्सी एक मैच भी नहीं हारी, एक मैच भी अपने घर पर नहीं हारी भाई। मैं स्टैमफोर्ड ब्रिज की बात कर रहा हूं। इन सात सालों में जब जब हजार्ड ने गोल मारा है, जब जब हजार्ड ने गोल मारा है अपने घर पर, चेल्सी अपने घर पर एक मैच भी नहीं हारी है इन सात सालों में। बहुत बड़ी बात है यार, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत ज्यादा क्रेजी बात है। लग रहा है, सुनने में लग रहा है भाई ये ये हंड्रेड परसेंट फेक बात है, बट ये फेक नहीं है, ये सच्चाई है, ये फुटबॉल है, ठीक है भाई। नेक्स्ट बात क्या, जॉन टेरी, आपने नाम सुना होगा भाई, जॉन टेरी का आपने हंड्रेड परसेंट नाम सुना होगा, एक डिफेंडर था, बहुत बड़ा डिफेंडर था। John Terry has scored more Premier League goals for Chelsea than Iniesta. जितने इनिएस्टा ने गोल्स ठोके थे, लालिगा गोल्स ठोके थे फॉर बार्सिलोना, उससे ज्यादा जॉन टेरी के गोल्स थे as a defender for Chelsea. Hundred percent fake लग रहा है, but this is football, this is football, ठीक है भाई। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या, रियल मैड्रिड की मेन टीम ने हराया था अपनी खुद की रिजर्व साइड को इन कोपा डेल रे फाइनल। भाई कैसी कैसी बातें सुन, ये सुनी भी नहीं, मैं ये मैंने नहीं सुना भाई बिल्कुल भी। मतलब मैं ये नहीं बोल रहा भाई रियल मैड्रिड की मेन टीम ने अपनी खुद की रिजर्व साइड को हराया एक फ्रेंडली मैच में, नहीं भाई, कोपा डेल रे के फाइनल में हराया। फेक लग रहा है, but this is football, this is true, ठीक है भाई। नेक्स्ट चीज क्या, Ronaldo is the first ever, Cristiano Ronaldo is the first ever player to win this award भाई, to win this Puskas award. पहला बंदा था भाई जिसने ये, पहला बंदा जिसने ये अवार्ड उखाड़ा था, जो गोल मारा था भाई चैंपियंस लीग के क्वार्टर फाइनल में। और भाई ये, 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 ये सुनने में भी क्रेजी है, ये गोल भी क्रेजी है, ये बंदा भी क्रेजी है। नेक्स्ट क्या भाई, होसे मोरिनियो, होसे मोरिनियो नौ साल तक भाई, होसे मोरिनियो जब ये बन, इस ये बंदा खुद ही एक अलग लेवल का बंदा है, उसकी स्टार्ट्स भी बहुत अलग लेवल के होते हैं भाई। सुनना, बहुत इंटरेस्टिंग स्टार्ट है भाई। होसे मोरिनियो नौ साल तक एक भी होम गेम नहीं हारा था इन द लीग. नौ साल की बात कर रहा हूं, नौ साल की। कुछ लोग बोलते हैं जो अब नए फुटबॉल जिसने फॉलो करना शुरू किया भाई होसे मोरिनियो को क्यों कंपेयर करते हो, क्यों इतना बड़ा बोलते हो भाई, रीजन है नौ साल तक एक भी मैच, होम मैच, अपने लीग मैच, एक भी मैच नौ साल तक नहीं हारा था भाई। दिस इज क्रेजी, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट नेक्स्ट भाई बेलोटेली, आपने नाम तो सुना होगा, Balotelli, why why always me, आपने सुना होगा भाई, नाम तो सुना होगा। बेलोटेली का भाई सिर्फ एक असिस्ट था जब तक वो प्रीमियर लीग में था, सिर्फ एक असिस्ट था उसका बेलोटेली का प्रीमियर लीग में। वो असिस्ट कौन सा था?
बहुत बड़ा असिस्ट था वो, बहुत बड़ा असिस्ट था भाई, एक ही असिस्ट बहुत बड़ा असिस्ट था भाई। क्या था भाई, जो एग्वेरो ने गोल मारा था, that title winning goal, that title जो उसने गोल मारा था भाई फॉर मैनचेस्टर सिटी, ये बहुत बड़ा असिस्ट था भाई बेलोटेली का, सिर्फ एक असिस्ट प्रीमियर लीग में एंड टाइटल आ गया। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्या भाई, देखो ये तो आपने हंड्रेड परसेंट सुना होगा, ये तो बहुत टाइम से चलता आ रहा है भाई। ज़लाटन एंड रोनाल्डो सिर्फ दो ऐसे इकलौते प्लेयर्स हैं भाई जिन्होंने हर एक मिनट में गोल मारा है इन फुटबॉल। हर एक मिनट में मतलब एक से नब्बे के बीच में, नब्बे मिनट के बीच में, एक मिनट, पांच मिनट, सात मिनट, फिफ्टी सेवन, एटी एट, जो भी आपके मन में आ रहा है, हर एक मिनट में इन दो बंदों ने in football, in the history of football, इन दो बंदों ने गोल निकाल के ठोका है, गोल मारा है, गोल बजाया है। नेक्स्ट क्या भाई, ये तो शायद मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ दो नाम लूंगा, आप समझ जाओगे। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना अगर आप समझ गए या फिर नहीं, मैं सिर्फ दो नाम लूंगा, Koeman and Kane. Comment section में बताना अगर आपको पता है ये बात, नहीं पता तो भाई मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा अगर आपको नहीं पता। ठीक है भाई, नेक्स्ट ऐड गया, ये काफी क्रेजी है, ये काफी, ये मैं अपने वाइल्डेस्ट, मतलब मैं ड्रीम में अपने सपनों में सोच भी नहीं सकता था ये चीज पॉसिबल, मैं नहीं सोच सकता था, इतना मैं फार नहीं जा सकता था। क्या भाई, Neymar won La Liga player of the month award before Messi, before Messi, Messi बहुत पहले से था, मेस्सी बिफोर मेस्सी भाई ये मैं बिल्कुल भी नहीं सोच सकता था, मैं नहीं सोच सकता था भाई मेस्सी से पहले नेमार ने उखाड़ा है। काफी काफी ज्यादा स्ट्रेंज भाई, काफी ज्यादा strange at least for me. Next क्या भाई, फिलिप लाम, अगेन आपने नाम सुना होगा भाई, बहुत बड़ा प्लेयर था भाई in the history of football, Philipp Lahm. एक भी फाउल फिलिप लाम ने नहीं किया पूरे साल में, एक भी फाउल इस बंदे ने नहीं किया as a defender, as a defender एक भी फाउल नहीं किया, एक भी येलो कार्ड, एक भी रेड कार्ड, एक भी फाउल नहीं किया। येलो कार्ड तो छोड़ो, एक भी फाउल नहीं किया, और डिफेंडर भी छोड़ो, अगर मिडफील्डर भी है तो एक भी इस बंदे ने पूरे साल में फाउल नहीं किया। हंड्रेड परसेंट फेक है भाई, सुनने में फेक है, बट दिस इज फुटबॉल. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्या भाई, ज़लाटन, ये काफी इंटरेस्टिंग है। Zlatan has played for six clubs, छह टीम, ऐसी छह क्लब्स के लिए खेला है, ऐसे छह टीम्स के लिए खेला है। वो छह के छह क्लब्स ने कुछ ना कुछ उखाड़ा है, यूरोपियन कप उखाड़ा है, चैंपियंस लीग उखाड़ा है, कुछ ना कुछ उखाड़ा है। But Zlatan even after playing for these clubs, these six, जो ये छह क्लब्स के लिए खेला, खुद नहीं उखाड़ उखाड़ पाया एक भी यूरोपियन कप, एक भी चैंपियंस लीग ट्रॉफी, एक भी एक भी चीज नहीं उखाड़ पाया। ये चीज देखो, ये चीज मुझे पता थी, बट स्टिल जब भी मैं ये चीज सुनता हूं काफी ज्यादा शौक लगता है, क्योंकि भाई ज़लाटन जैसा इतना बड़ा प्लेयर सुनने में बहुत अजीब लगता है, सुनने में बहुत ज्यादा अजीब लगता है भाई। नेक्स्ट क्या, सर्जियो रामोस। ठीक है भाई, देखो इस बंदे ने ये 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 हंड्रेड परसेंट फेक है, ये मैं मैं नहीं मान रहा।
इस बंदे ने एक भी रेड कार्ड नहीं लिया है, एक भी, एक भी इस बंदे ने रेड कार्ड नहीं लिया जब जब ये खेले फॉर स्पेन। बहुत लंबा करियर था भाई इस बंदे का एज अ डिफेंडर, बहुत ज्यादा भाई ये झूठ है, इतना लंबा करियर रामोस का, एक भी रेड कार्ड नहीं लिया फॉर स्पेन। ये अपने आप में ही बहुत ज्यादा बड़ी बात है, बहुत ज्यादा बड़ी बात है भाई अपने आप में। That's all for this video भाई। आप लोग अपने थॉट्स, कमेंट्स, थॉट्स नहीं, आपको इनमें से कौन सी एक ऐसी बात है जो आपको सुनने में, जो आपको बेस्ट लगी? मेरे, मेरे, मेरे हिसाब से फॉर्म ही क्या थी भाई, रोनाल्डो वाला बंदा साल में हारा कम है, जीता ज्यादा है। नहीं नहीं ये नहीं था, ये नहीं था। बंदा साल में हारा कम है, ट्रॉफीज ज्यादा उखाड़ी है, 3 बार हारा, 4 ट्रॉफीज उखाड़ी इन 2016। फेक लगता है यार, दिस इज फेक, कैसे पॉसिबल है? That's all for this video भाई। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। I will see you very soon, thank you.